कि अंजी एक्जाम्पल 40th विटा पेज तू थर्टी पे मेरे पास यहां पर क्या था फाइंड एप्सलीट मैक्सिमान मिनिमा फर फंक्शन फंक्शन मुझे दिया हुआ था विटा 12 x power 4 by 3 minus 6 x power 1 by 3 x belongs to minus 1 to 1 और मैंने यह बताया था कि इसका derivative ले लिजे जब आप इसका derivative ले रहे थे ना बेटा derivative लेने पर value मेरे यह आई थी 16 x 1 by 3 minus 2 x 2 by 3 यह बनी थी मैंने LCM ले लिया x 2 by 3 का 16 अब इसके रीचे कुछ नहीं है यह इसके साथ multiply होना है जब basis same हो तो powers क्या हो जाती है एड तो यह 3 यह बाइट ट्री बन गया तो x की पावर वाणना की माइनस यह इससे cancel यह 2 बन गया ऑकें समय हैं अब 2, 8x-1 ओवर एक्स कि पावर 2 by 3 अब दिस इप्वल टो 0 जब यह इक्वल टो 0 तो यह 0 के इकवल होगा यह 0 के इकवल नहीं यह लिदी जिलो कभी नहीं आ सकती क्योंकि जी यह नॉ डिफाइन और था मेंज 8x-1 एकवल टू जीरोween एक्सकी थाल बivesseल्कly यह वैब अब आपिसलेoeट्य मैक्सिम किया आ था था एक्सकी बेल्ट बाइन वाट एक्स धिसकल वैप्समटम्चिंट द्रूट मेंद्ध तो पिन लोटो आपनीव मैं और अभी अब एक्जाम्पल 51 भी बहुत एजी है पैरा बोला जैसे है जैसे मैंने करवाया था त्राइट नाओ आई विल स्टार्ट विद्धा एक्सरसाइज को के विद्धा एक्सराइज 6.5 लेट उस दूगाट एक्सराइज 6.5 बिद्धा यहां पना हर कोशन को करने का आपके थिंकिंग लेवल पर डिपेंड करता है कि आप कैसे सोच रहे हो और क्या कर रहे हैं ओके तो मेरे पास जो है फॉर्स्ट कोश्चिन फॉर्स्ट पार्ट है फाइंड दा मैक्सिमम एंड दा मिनिमम वैल्यू इफ एनी ओफ दा फॉंक्शन देखिए बेटा तू एक्स माइनस वन पावर टू प्लस त्री यह मुझे कहा गए है अब ज़रूरी नहीं है कि मैं फर्स्ट डेरिवेटिव या सकीन डेरिवेटिव टेस्ट लगा के देखिए आपने उससे करना आप उससे भी कर सकते कोई प्रॉब्लम मैं पहले फर्स डेरिवेटिव टेस्ट जो नॉमली हमारे दिमाग में आता है ये सकंड डरिवेटिव फॉर्स डरिवेटिव लिया 2, 2x-1, x2, 2 अंट 2, हाँ जी, सेकंड डरिवेटिव साथ ही कर देती हूं 4 और इसका क्या है गटर 2, रिंसर 8, क्या है ये 224 क्ष़को डरिवेटिव क्या है तो 2, 4 to the 8, it is greater than zero therefore और कहां पर मैं इसकी वाल्यू निकाल दू तो एक्स की वाल्यू वन वाई टू है तो इसको जीरो पूट करो तो मेरे पास देरफोर मिनिमम वाल्यू मेरे पास एट एक्सिजग्वेल टू वन बै टू अर यहां पुट करो डाट इस मिनिमम वैल्यू इस इक्वल टू जब मैंने वन वाई टू पुट किया तो यह क्या हो गया जीरो जीरो प्लस त्री यह तो है कि मैंने प्रॉपर स्टेप की अगर एक स्माट बच्चा होना तो वह पता क्या स यह जीरो होगा किस पर वन बाइ टूपे अना तो इसकी वैल्यू कम से कम कितनी आएगी 3 आएगी maximum value का मुझे नहीं पता लग सकता क्यों कि यह square है so that means f of x that is 2x minus 1 whole square plus 3 this is always greater than equal to 3 always 3 से कम हो ही नहीं सकती तो सीधा आगया ना minimum value 3 mcq के लिए हमें ऐसे prepare होना पड़ा है मैं दोनों चीजे करांगा वो नहीं आता means कि अगर time come है तो थोड़ी smartness दिखाए और shortcut लगा है चले होगे चलिए next second part second part of the first question that is अब देखिये f of x 9 x square plus 12 x plus 2 जब भी quality का आयना complete scaring method adopt करने की कोशिश किया कर अब मैं फर्स्ट या सेकिंड डेरिवेटिव टेस्ट लेकिन करा रही हूं shortcut से करा रही हूं क्योंकि मैंने मैं आपको shortcut पता होने चाहिए मैंने nine common लिया अब को के जी त्री थ्री था थ्री फॉड अब हाफ दा कोफिशेंट आफ एक्स हाफ किया किसका क्या हो गया तुवाइस त्री उसका स्केर एड़ किया सब्ट्रैक्ट किया और तूवाइस नाइन पहले ही जा ओके जी नाइन यह गोल स्केर बन गया यह बैटा सॉल किया तो माइनस टू बै नाइन को उपन कर दी दोनों के साथ तो मेरे पास क्या आया नाइन एक्स प्लस तू बै थ्री का होल स्केर माइनस टू अब जो मर्जी कर लो इसकी वाल्यू हमेशा माइनस टू से बढ़ी होगी और माइनस टू भी आ सकती यह निए ग्रेटर दन इक्वल टू माइनस टू हंडर पर्सेंट मिनिमाम वैल्यू कितनी होगी माइनस टू ओके आम टेलिंग यू शॉटकट्स बाकी फर्स्ट डेरिवेटिव सेकंड डेरिवेटिव टेस्ट आपको इतनी बार कर वादी हो तो आपको पता ही है सबको क्लियर है ठीक है चलें नेक्स पॉश्ण भी नेक्स देखिए थर्ड पार्ट अब धियांद से देखना थेरो थर्ड पार्ट में थर्ड पार्ट इस रिटन यह एफ एफ एक्स माइनस एक्स माइनस वन का स्केर पलास टैन अब बता सकते हूं यह नेगटीव लग गया अंदर वना वेशा पॉस्टीव रहना है जितनी वैल्यूस बढ़ती जाएंगी इसने क्या है लेस देन इक्वल टू टैन रहना है रहना कि नहीं यहीं रहना तो अगर्द मतलब क्या है दियर्फोर मैक्सिमाम वैल्यू कितनी आगी मिनिममम पता ही मिनिममम क्यों नहीं पता क्योंकि इसके आगे नेगटीव आगी यह शॉटकर ट्रिक्स चोटे-चोटे फंक्शन स्किन बाकि बड़ा तो आपको समझाई थिया हर एक्जांपल में किया ना एक्जांपल उसमें क्लियर है ना वो तो ना ना बता अब जरा खुच सोचिए फॉर्थ पार्ण में प्रग्णूर सोचो जरम जी एक्स इस एक्सक्यार प्लस वन मिनिमममली वन ओके चलो लोगी एक्सक्यूब लोगी हां जी एक्सक्यूब है मैक्सिमम इसे नहीं न वहीं सकती है यहां पूट करेंगे आप कह रहे हो कि मिनिममम वैल्यू बड़िन आप मैं आ को मिनिममम और कोई जटांगा अगर मैं एक्स की वैल्यू-1 पूट करती है क्या आगया एक्स की मैईनस वान प्लस वन अंसर केतना अगर मैं एक्स की वैल्यू माइनस कुट करती हूं माइनस बिल्कुल माइनस एफ प्लस वन माइनस और शूट होगे स्केल होता तो मैं मिनिमम वैल्यू वन कहती है यहां ना तो मैक्सिमा एग्जिस्ट करता है क्रातिंघ ना मीनिमम के साथ क्योंकि एज एक्स अप्रोच इनफिनिटी जी एक्सटोविपिस्टौप अप्रोच कर रहे है इनफिनिटी इज थै क्शच फॉप एंडितीज़ क्नौच परोच कर रहे मायनस इन्फिनिटी इपको तो 9 मीनिममा प्राब्रूर ने Smart कर दिया घ् एक स्केयर प्लस वन है मुझे पता इसका अंसर कभी भी नेगटिव नहीं आना क्योंकि आप नेगटिव पुट कर अब उसने पॉस्टिवी होता नहीं वहां क्यूब था तो वहां पॉसिबिल्टी नहीं थी तो यहां पर मिनिममम वैली जीरो जो है वन कब जब एक्स की वैल्यू जीरो ओके बैट क्लियर बात समय दाए ठीक है डिफ्रेंट माइनस वन डाले बैटा वन प्लस वन टू जीरो से कम आई नहीं सकती स्केर है ना स्केर क्या पर देगा पॉस्टिप पर देगा यही बात तो समधार है चलिए बैटा नाओ कम टू नेक्स कोशन नमबर टू अब देखिए मैक्सिममम एंड़ मिनिममम वाल्यू इफ एनी ऑफ दा फॉल्विंग फंक्शन अब आप खुद ही देखिए मैं आपको इट्टेंट्राइल बता रही हूं नहीं तो आप फॉस्ट एं सकींड डरिवेटी कोई भी अप्ला के अप्लाय करके कर सकते हैं जितने छोटे कोशन हैं हम इंटेंट्राइल से सोच सकते हैं ठीक है लेट एस सी दा फॉर्स कोशिन एक्स प्लस दू माइनस वान है उसने काया है वैल्यू भी बताओ ठीक है तो हमने वैल्यू भी बतानी है मिनिममम वैल्यू कितनी है है शोची जर आँ मार आगया दो मर्दी एक्सी वैल्यू पुट गर्दो इसने पॉस्टी भी रहने है तो किसी पॉइंट भागे यह 0 हो सकती है माइनस वो सकती है तो 0-1 minimum value क्या रहने है माइनस वन थिस वाल्वी क्रेट ग्रेट भी पॉज सकते हैं तो आपको पता हो न चीह वह अंदर वले को जीरो बनागे पॉस्टी वले जितने इस बनांगे यह नेगटी वले अंदर वले को जीरो बनाके देखो कहां बनता है मिनिमम या मैक्सिमम वाल्य अपने आप आजाएगी आप ओके लिए नाव कंटू नेक्स्ट अब आप सेकिंड पार्ट होंगों के त्राइट यॉर्सेल थर्ड पार्ट करने साइन मेरे पास टू एक्स प्लस फाइब मेरे पास दिया हो और अब देखिए कैसे दिमाग चलाऊं मैं हिट्टन ट्राइल के लिए मुझे पता है साइन थीटा जो मर्जी हो ग्रेटर देन इक्वल तू माइनस वन लेस देन इक्वल तू वान साइन कॉज में ऐसे करो यह ट् पर मुझे क्या चाहिए 5 भी साथ चाहिए 5 एड़ कर दो सब जगह क्यों कि पॉस्टी है अब देखो इसकी दो वैल्यू जागे 4 & 6 minimum value 4 maximum value 6 आई के नहीं है पता चला बढ़ा चले होंगे हांजी next मेरे पास तो है ऐसा ही मेरे पास 4th part है let us do the 4th part मैं यह रब करने लगी हूं 4th part करवाने लगी हूं हांजी question second fourth part f of x mod sin 4x plus 3 start कहां से करें sin आगया minus 1 to 1 से start करें sin 4x greater than equal to minus 1 less than equal to 1 फिर क्या करें 3 एड़ करें 3 एड़ किया तो टू प्री एड़ किया तो फोर अरे मौड भी ले लूंगी कोई negative तो हाई नहीं अगले पार्ट में मौड था मौड ले लेती हूं यहां तो पॉस्टी यहां पर भी पॉस्टी वे फरक थोड़ा पढ़ना है अगर वाई चांस कहीं नेगटीव होता मौड हम ले ले तो वो नेगटीव क्या बन जाएगा पॉस्टी बन जाता अपने ठीक है ना तो आट मीज आंसर किस पर होगा मिनिमम वाल्यू टू माक्सिमम वाल्यू को कोई मुश्किल नहीं है यह संग्ज ऑनलाइं स्टूडेंट्स क्लियर बेटा ओनलाइं स्टूडेंट्स ओके ओके सुहानी बेटा यह बात क्लियर हो गए अब कोश्चन नंबर आपको टू क्लियर हो गया कि क्या है ठीक है लेट उस डू नाओ कोश्चन नंबर अच्छा ऐसा भी फंक्शन हो सकता है जिसकी कोई भी ना तो मिनिमम वैल्यू ऐसी अ ठीक करता है एक जिसमें नहीं निकलता है ना निकलू निकलू कि जिसमें नहीं नहिं नहीं कलू वै कि तो अब सबसे पहला फंक्शन मेरे पास्ट होगे फर्स्ट पार्ट कि मैं आप दूसरे मैथ्ट से एक बार करके दिखा तो कि कहना वह भी रीकॉल होना चाहिए सीधा तो में पता है मिनिमम वैली जीरो है लोकल मिनिम अंडर पर्संट और आट वैली जीरो यह तो आपको पता चल रहे हैं बटेक बार हम दूसरी तरह भी करके दिखा दें अन्ध उपल टूसरी और 양 उपले कॉइल टूसरी डोसरी जीरो मिनिम टूसरी यह तो टूसरी जीरो मिनिम मे травी loving that in 0 को स्केर, आंसर इस जिए. इते हैं, कोई डाउट तो नहीं कि इसी को, चले हांगे बटा, वेरी इजी, चलो आप अपना सकिंद पात निकाल रहे, हरी अप, दू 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 सकिंद पात बेटा, दू यरसल और दू यरसल और शो मी अन यर सक्रीन, जल्दी जल्दी बेटा, प्लीज, अन यर वीडियो और शो इट टू मी एक सकिंद के लिए बस करके, मुझे दिखाके आप वीडियो आफ कर लेना मुझे कोई प्रॉब्लम निहीं, जल्दी बेटा, शाबश जल्दी कीजिए सकिंद पात, अब मैं आपको एक बात बता दू, क्यूब है न, डेरिवेटिव करो के स्केर होगा, दो पॉइंगे ही आएंगे, अना, दो पॉइंगे ही आएंगे, तो वहाँ दोनों पे चेक करना है, क्या पता एक में लोकल मैक्सिमा, एक में लोकल मिनिमा हो, क्या पता, एक में कुछ हो, अगर अकेला ही कहा जाता, मैक्सिमा निकालो, फिर तो एक ही सलेक्ट होना था, मिनिमा का होता तो एक ही सलेक्ट को ना था, जब दो पॉइंट्स आये, अंडर परसंट, उसमें, चेक कीजिए आप, कैल्कुलेट कीजिए सभी, आएगा, स्केर होगा न, एक स्केर इस इकल टू बान न, एक स्केर इस इकल टू माइनस वह नहीं सकता, वेरी गुड़ स्वानी, स्वानी आगे करो थोड़ी कॉपी, क्या पॉइंट्स आये, स्वानी अन्मूट करके बताईए, एंट वान एंड माइनस वान, वान एंड माइनस वान आ रहें बेटा, बिलकुल कुरेक्ट है, चलिए बेटा, नेक्स्ट बेटा मैं ये कोशन करवाने लगी थी, साइन एक्स प्लस कॉज एक्स, एक्स ग्रेटर देन जीरो लेस देन टूबाई, डेरिवेटिव मेथल सही करना पड़ेगा, क्योंकि यहां आपको समझ नहीं आएगी, तो पहले, ह- साइन का डेरिवेटिव कोश का डेरिवेटिव माइन साइन एक्स अब इसको जीरो पूट करना है, एक्स जीरो जब पूट किया, कॉज एक्स माइनस साइन एक्स इक्स इक्वल टू जीरो, तो यह उधर गया, तो 10x is equal to 1 आगे क्योंकि उधर गया sign over cos 1 बन गया अब कब यह 1 होता है 45 पे एक ही वाल्यू ले पाई की वैल्यू पे इंक्रीज होता है यानि एगला अगर बिल कोल जी 5 5 4 अच्छा जब मैं आगे लगाऊंगी पाई तो वो 9 5 4 उसको एक्सीड ना कर जाए देख लो खुद देख लो 45 को 9 से मल्टीप्लाइ करें तो यह 100% 360 को एक्सीड करेगा तो दो ही वैल्डी जागी इसी पे अब आप डबल डेरिवेटी पुट करके चेक कर सकते हो ना को जाएगा ना सभी का कोई डाउट कर नहीं किसी को चलू आगे नाव बेटा सेम नेक्स्ट कोशन है यह ओमवर्क इस तो कम्प्लीट कोशन नंबर थ्री क्योंकि मैंने साइन को जोला भी करा दिया मैंने पॉलिनोमियल वला भी करा दिया तो यूंवाफ टू कम्प्लीट कोशन नंबर त्री बेटा ओके जी सारे कोशन स्ट्राय करोगे प्लीज राइजरू करना हर किसी में पॉइंट निकालने का जो है मैं थर अलग हो सकता है अब ऐसे ही मेरे पास बेटा कोशन नंबर फूर्थ है प्रूफ दाट दे फॉल्विंग फंक्शन डू नोट खैव मैंक्सिमा और बीजे मां अब मैं का अधाू पार्ट करके दिखाओंगी लेटव सी तकिंड पार्ट करके दिखातें लॉच जह की पॉर्ट अलोक ल juist का लोकल मैक्सिमा लोकल मिनीमम नहीं अलेप लटशन नमिपर फोर्ट आलाइम क्विंग परिशम जीस इवाल टॉकाल टुब्शम प एक्स पर वाइडिर एक्स नॉट इक्वल टू जी अब आप खुद देखो है पॉस्टीग पुट करते जाओ है ना वन बाइटू वन बाइट्री वन बाइफॉर वन बाइफाइब वन बाइफिव नेगटीव पुट करो गयों नेगटीव मतब जैसे एक्स अप्रोच कर रह मैं अगर सेकिंड डेरिवेटिव टेस्ट लगाती हूं यह देखें तो मेरे पास यहां एक्स की वैल्यू माइनस वन पावर आगे गई एक पावर कम हुए क्या बन गया माइनस वन बाइक्स स्केर इसने पॉस्टी भी रहना है रहना करें जो मर्जी वैल्यू पुट कर दो आप कहते हो कि मैं यह लेज देन जीरो रहेगा बट कौन से पॉइंट भी पॉइंट ही निकल रहा मेरे पास प्रिटिकल पॉइंट ही नहीं है प्रिटिकल पॉइंट होगा तो मैं कर पाउंगी नूँ क्योंकि जब आप वन बाइ-एक्स को जीरो पूट करते हैं यह वान कोई डाउट तो नहीं किसी को भी चले आगे ओनलाइं स्टुडेंट्स वो भी देखो यह किया मैंने वेल्यू पूट की यहां बर एपावर एक्स एडैश एडैश एपावर एक्स डबल डैश एडैश एपावर एक्स इसको जीरो पूट किया किसी एक्स की वैल्यू पर यह जीरो बन नहीं सकता अ पावर जीरो कर लो तो वान ना आएगा पावर यहां पर जीरो करो वह लोगे तो एडैश एकि वैल्यू पर यह 0 आदे है मैं क्रिटिकल कॉइंड इने कल्कुलेट कर रही कर सकती हूं तो मैं आगे क्या चेक करूंगी ना फर्स्ट डेरिवेटिव टेस्ट निकाल सकती हूं ना सेकिंड आट्स वाई सच टाइप आप फॉंक्शन्स आर नाट हविंग जोगे लोकल मैक्सिमा लोकल मिनिमूर को के जी मतलब क्रिटिकल पॉइंड आएगा तो मैं सकींड डेरिवेटिवेटिव टेस्ट लगां यहां वो नेचर ही नहीं चेंज करेगा क्योंकि मेरे पास क्रिटिकल पॉइंट ही नहीं किस पॉइंड अगर फर्स डेरिवेटिव टेस्ट लगाना है किस पॉइंड के लेफ्ट पे देखू राइट पे देखू पॉसिबल ही नहीं है समयदाई बार चलू आगे चलिए ब नुमबर फॉर्थ मैंने दो पार्ट डिसकुस कर दी है एक पार्ट आपका उंबग है फर्ड पार्ट ठीक है थी क्लियर अब एटर नेक्स्ट मेरे पास होई कोर्शन नंबर फिफ्ट फाइंड आप्सल्यूट मैक्सीमा एंड मिनिमा अप्सल्यूट मैक्सीमा तो बहुत इसी था क्या करते थे आप डैश एक्स निकालते थे उसको इक्वल टू जीरो पूट करते थे वहां से क्रेटिकल पॉइंट आते थे प्रिटिकल पॉइंट और इंटर्वल वाले पॉइंट्स को सब फंक्शन की वैल्यू देखें जिस पे सबसे ज्यादा है वह मैक्सिमा जिसमें सबसे कम है वह एपसल्यूट मिनिमा एपसल्यूट वैक्सिमा मिनिमा तो सबसे एजी है ओके जी क्लियर तो दाट मेंज कोशन फिफ्ट भी आप खुद ही ट्राइब करोगे ओके हां एक पार्ट कर दें लो जी लेट उस डू जो आप बोलते हूं चलो सेकेंड पार्ट करा देती हूं साइन कॉज है ना लेट उस डू मेरे पास होगे सेकिंड पार्ट एफ एफ एक्स साइन एक्स प्लस चलो बेटा इसको करके दिखा देती है एक बार डेरिगेटिव ले कोज एक्स माइनस साइन एक्स पहला क्रिटिकल पॉइंट्स निकाल में इक्वल टू झीरो कोज एक्स माइनस साइन X equal to 0, cos X equal to sin X, tan X equal to 1, यह court लेलो, कोई भी लेलो, मैं हमेशा टैन बनाती हूं, ठीके न, तो 1 आया, अब X की वेल्यू पाइबाई-फोर, अगर मैं 5 पाइबाई-फोर लेती हूं, वो पाई को एकसीड कर रहा है, क्योंकि 45 x 5 एक्लियर कट 180 से बढ़ा होता है, 5 x 4, 45 है, 5 से multiply करेंगे तो C, एक ही point आएगा, that lies between 0 to 5 है, ठीक है, so that means, f of 5 x 4 देखो, f of 0 देखो, f of 5 देखो, calculate करें, f of 5 x 4, 0 बन जाएगा, पॉस 45, ठीक है न, minus sin 45, 1 by root 2, 1 by root 2, वो क्या बन जाता है, 0, f of 0, जब मैं 0 पूट करूँगी, 0 पूट करूँगे, 1, पॉस 0, 1 होता है, ठीक है न, 1, पाई पे, minus 1, minus 0, मेरे पास, तो क्या जाएगा, that is minus 1, minimum value, maximum value, absolute maximum, absolute minimum, बात समयाई, समयाँ, और किसी को कोई डाउट, any doubt, anything you want to ask, बेटा, अब बेटा, सिर्फ आपने जो questions try करने है, 10th तक, बस, आगे statement वले questions है, मैं ही discuss करूँगी, 10th तक, आपका homework है, you have to try that, ठीक है, 10th के बाद कोई problem होगी, तो वह वैसे भी discuss करेंगे, आप 10 तक, Monday तक करके हो, 10 तक I will ask you the problem, ओके, till then बेटां, गुडबाए, और टेक केर,